Hello everyone, welcome back to my channel So, आज मैं ज़रा थोड़ा different topic पर बात करने वाला हूँ जो की है सपने हम सभी ने कही ना कहीं, कभी ना कभी सपने जरूर देखे होंगे और उनको पूरा करने की कोशिश भी कर रहे होंगे तो ये वीडियो आप सभी के लिए है जो सपने देखते हैं और उनको पूरा करने की हिम्मत रखते हैं बचपन से आज तक मैंने अपने लाइफ की डिसीजन्स खुद लिए फिर चाहें वो 10th के बाद बाद बायो ना लेकर मैट्स लेना हो कितने sacrifices लगते हैं और कितना कुछ खोना पड़ता है अपने खुद के decisions लेने के बावजूद भी एक डर रहता है ये decisions सही है या नहीं क्या मैं इस चीज में successful हो पाऊंगा भी या नहीं और आज मेरी जो भी condition है मैं जिस भी situation में हूँ सभी मेरे खुद के decisions की वज़े से तो अब तक बहुत सारी कोशिशें की life में कुछ अच्छा करने की खुद के सपने पूरे करने की और मुझे लगता है ये सपने ही हैं जो हमें रुकने नहीं देते रात को चैन से सोने नहीं देते कुछ बढ़ा करने पर मजबूर करते हैं कुछ अच्छा करने पर मजबूर करते हैं सपने तो आज नकल पूरे हो नहीं है ल carbohने सपनों का पीछा करते जो हम इनसान बनते हैं वो मेरे हिसाब से शायद बहुत जरूरी है अपनी منزل को पाने के लिए जो सफर हम ते़ करते हैं उस सफर पर चल कर जो हम सीखते हैं इस सफर में बहुत सारे काटे भी आते हैं बहुत सारे पत्थर भी आते हैं उनसे गिर कर उनसे लड़कर जितना मजबूत हम बन पाते हैं वो शायद बिना सपनों के नहीं मन पाई है और इन ही सपनों की तलाश में अपने आपको बहतर से बहतरीन बनाने का सफर ही जिन्दगी है और इन ही सपनों को पाने के लिए मैंने भी अपनों के खिलाफ कुछ decisions लिए शायद उनी decisions की वज़े से आज मेरी कोई value ना हो क्योंकि मैं अभी तक कुछ achieve नहीं कर पाया जो सपने मैंने देखे थे उनको मैं पा नहीं सका अभी तक और मुझे नहीं लगता कि अपने लिए जीना अपनी खुशियों के लिए जीना अपने सपनों के लिए जीना कुछ गलत है अगर सपने बड़े हैं तो समय लगता है उनी की तलाश में ये अपना एक और कदम है और जितने बड़े सपने होते हैं उतने ही बड़े sacrifices भी होते हैं और इन बड़े सपनों को पाने के लिए उनके लायक भी बनना होता है तो अभी जो सफर शुरू हो रहा है खुद को उस लायक बनाने के लिए भी हो रहा है शायद मैं वो सब चीजें अभी तक इसलिए अचीव नहीं कर पाया क्योंकि मैं उनके लायक नहीं हूँ अभी तो खुझ को उस लायक बनाने के लिए ये चैलेंज में लेने जा रहा हूँ ये चैलेंज का नाम है project 50 इसमें next 50 days के लिए हम कुछ rules को follow करेंगे और वो rules क्या होंगे मैं आप लोग के साथ share करने वाला हूँ so next 50 days तक हम ये 7 rules को follow करने वाले हैं और साथ में मैंने एक rule और भी अपनी तरफ से एड़ किया है इसको और थोड़ा चैलेंजिंग पनाने के लिए तो जो 7 rules हैं वो कुछ इस तरह से हैं number 1 rule है हमको 6 a.m. से पहले उठना है सोबाद 6 बजे से पहले उठना है लेकिन rule के according 6 बजे से पहले पहले उठना है कभी अगर miss भी हो जाता है तो ऐसा नहीं है कि हमने rule break कर दिया बट हाँ अगर 6 बजे के बाद हम उठ रहे हैं तो वो rule break हो जाएगा second rule है morning routine 1 hour का एक morning routine होगा जिसमें no distractions, कोई distraction नहीं होगी mainly phone वो सबसे बड़ी distraction है आज की time में तो 1 hour का हमारा morning routine होगा एक जिसमें हम एक proper routine को follow करेंगे third rule है dedicate 1 hour towards a new skill तो हम किसी भी skill के लिए एक घंटा उस पे काम करेंगे एक घंटा पूरे दिन में निकालेंगे और एक कोई भी skill को हम सीखेंगे कुछ भी skill हो सकती है वो वो trading हो सकती है English speaking हो सकती है dancing हो सकती है swimming हो सकती है singing हो सकती है कोई भी skill जो भी आपको पसंदो rule no.4 है read 10 pages daily तो हम reading करेंगे 10 pages की at least और वो जो 10 pages होंगे वो किसी non-fictional book के होंगे कोई भी fictional book नहीं होने चाहिए हम कोई भी educational book पढ़ सकते हैं कोई भी business book पढ़ सकते हैं कोई self improvement book पढ़ सकते हैं rule no.5 है exercise for one hour daily तो हम daily एक घंटे exercise को देंगे जिसमें आपका gym हो सकता है swimming हो सकती है dancing हो सकती है running हो सकती है so depend करता है आप क्या activity कर रहे हैं एक घंटे का movement अच्छे से होना चाहिए basically आपकी body में से अच्छा खासा sweat बहार निकलना चाहिए तो जो toxins है वो बहार निकलेंगे आपकी body move कर पाएगी energetic feel कर पाएगी और आप healthier feel कर पाएग rule no.6 है eat healthy तो हमें 50 days के लिए कोई junk नी खाना घर का खाना खाना है अच्छा खाना खाना है और मैं तो वैसे भी weight gaining पे काम करने वाला हूँ तो मेरे लिए weight training भी इसमें है और healthy diet भी इसमें है diet और training मैं सब कुछ share करूँगा 7th rule जो होगा track your progress जो भी आपकी progress है daily की उसको track करना है practice तरह से कर सकते हैं हम अपनी journal बना सकते हैं जिसमें हम daily लिखेंगे अपने thoughts को daily हम कैसा feel कर रहे हैं वह हम लिख सकते हैं और एक daily progress की photo लिनी है यह daily आप कैसे दिख रहे हैं तो क्या progress दे रहे हैं और मैं तो daily vlogging करने मला हूँ तो daily videos आपको देखेंगे और यह मेरे लिए एक तरह से journal का काम करेगा video form में मैं देख पाऊँगा फर्स देवे में कैसा था और फिफ्टिएथ देवे में कैसा हूँगा अगर मैं complete कर पाए इस challenge को तो तो यह थे हमारे 7 rules जिनको हम follow करने वाले हैं इस journey में और daily के videos मैं आपको देने वाला हूँ और एक जो मैंने खुद के लिए अपने personal airth rule बनाया है जो की है no social media consumption मतलब मैं social media use करूँगा लेकिन consume नहीं करूँगा मैं सिर्फ content create करूँगा और post करूँगा तो next 50 days के लिए मैं कुछ भी consume नहीं करने वाला हूँ social media से खासकर instagram से instagram मैं बहुत ज़्याद यूज करता था बट अभी देखना नहीं है अभी बनाना है मैं post करूँगा डालूँगा जो भी मेरा content मैं बना पाऊँगा कोशिश करूँगा बनाने की तो basically हम move करने वाले हैं consumption से creation पे तो social media को हम positively use करेंगे अभी ना ही मैं stories देखूँगा ना ही messages देखूँगा कुछ भी consume नहीं करूँगा तो ये मेरे 8 challenges थे देखते हैं कैसे रहते हैं next 50 days बस जो सब ने देखे हैं उनको पूरा करने की कोशिश है और इस कोशिश में ये एक छोटा सा एक step है और इन 50 days के बाद मैंने खुद के लिए एक price भी set किया है अगर मैंने 50 days ये सब चीज फॉलो की और properly मैं ये सब कर पाया तो 50 days के बाद मैं खुद को एक छोटा surprise भी दूँगा वो मैं तभी reveal करूँगा उसके बाद जब मैं complete कर पाऊँगा लेकिन हाँ मुझे इतना बता है कि कुछ ना कुछ तो change ज़रूर होगा क्योंकि हम ये सारी healthy habits को अपनी life में include करने वाले हैं काफी मज़ा आने वाला है क्योंकि मैं पहले से ही ये सब चीज़ें परना चाहता था लेकिन एक proper way में नहीं कर पा रहा था और अगर आप भी इस challenge को लेना चाहते हैं तो please लीजिए और ये सारे rules को follow कीज़े अपनी life में अगर आप इस journey को थोड़ा easy बनाना चाहते हैं तो आप किसी friend के साथ भी ये challenge को ले सकते हैं आप उसके साथ ये videos शेर कीजिए और उनको बताईए कि ये challenges है मुझे भी बता सकते हैं कि किस तरह से इसको और अच्छे से हम perform करें कमेंट्स में बताईए अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो like कीजिए और जिससे की मुझे भी motivation मिलेगा आगे 50 days के लिए इन 50 days तक पहुँचने के लिए motivation और inspiration बहुत जरूरी है तो वो आपके like से जरूर मिलेगा थोड़ा सा डर है कर पाऊंगा या नहीं क्योंकि announce कर दिया है और इन सब 8 rules को follow करने से भी जागा एक और चीज है जो 50 days तक follow कर पाना बहुत मुश्किल है वो है shoot करना, edit करना और post करना वो भी daily तो पहले से ही ये 7 to 8 rules काफी सारे हैं और इनको follow करने में ही सारी energy ना चली जाए और उसके साथ साथ edit करना, shoot करना ये भी है देखते हैं कैसे हो पाता है 24 hours को कैसे use करेंगे हम बस body और mind साथ दे thank you यहां तक video देखने के लिए आप सभी को मैं invite करता हूँ इस journey पर मेरे साथ चलिए हम सभी एक साथ transform होते हैं और अपने सपनों की तरफ एक और कदम आगे बढ़ाते हैं तो मिलते हैं next video मैं आपके साथ तब तक के लिए बाए